सब्सक्राइब कीजिए S K OFFICIAL TECH को और दबाइए इस बेल के आइकॉन को ताकि आप देख सके हमारे नए वीडियो सबसे पहले। इस वीडियो में हम जानेंगे infinix के phone में home screen में swipe करके notification pannel को कैसे open कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको screen में खाली जगह पर कुछ देर दबा कर रखना होगा। तो अभी हम यहाँ पर कुछ देर दबा कर रखते हैं। उसके बाद आपको मेनू पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको गेस्चर सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको slide डाउन ऑन लंचर पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको notification bar पर क्लिक करना है तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको पूरा बैक आ जाना है। तो अगली बार हम जब भी home screen में swipe करेंगे तो notification pannel open हो जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही।